दोस्तों, आज हम बात करेंगे 2018 upsc topper व अपनी ए दो लाने वाले IAS व लेखक akshat Jain सर के बारे में। Akshat Jain सर को प्रेरणा इनके माता व पिता से मिली क्योंकि वो दोनों लोग एक सिविल सेवक थे। Akshat Jain सर ने अपनी यह उपलब्धि अपने दूसरे प्रयास में हासिल की। IAS Akshat Jain सर अपने पहले प्रयास में मात्र दो नंबर से वंचित रह गए थे और अपने दूसरे प्रयास में ऐसे स्थान पर आए जिसकी कल्पना वो खुद भी नहीं कर सकते थे। वो अपने दूसरे प्रयास में ए दो स्थान पर थे। वो एक बेहतरीन लेखक भी हैं। वो मूल रूप से राजस्थान के जयपुर जिले से ताल्लुक रखते हैं। IAS Akshat Jain राजस्थान के टोंक जिले से ताल्लुक रखते हैं। टोंक जिला जयपुर से दक्षिण पिचासी किलोमीटर दूर पर स्थित है। IAS Akshat Jain की वर्तमान उम्र 28 साल है, लेकिन जब ये सिविल सर्विस की परीक्षा पास किए थे तो इनकी उम्र 23 वर्ष थी। इनके पिता का नाम धर्मचंद जैन है, जो भारतीय पुलिस सेवा में कार्यरत हैं और वो इस समय सीबीआई, सीबीआई में जॉइंट डायरेक्टर के पद पर कार्यरत हैं। और इनकी माता का नाम सिम्मी जैन है, वो भारतीय राजस्व सेवा में कार्यरत हैं। इनके माता व पिता 1991 बैच के सिविल सेवक हैं। IAS Akshat Jain भी इनके माता व पिता को देखकर सिविल सेवक बने। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इंडिया इंटरनेशनल स्कूल से पूरी हुई, जो जयपुर में है। Akshat Jain का पढ़ाई में रुचि इनके छोटी सी उम्र से ही था। अपने स्कूल के दिनों में उनके माता-पिता दोनों ने उनकी मदद की। Akshat Jain अपनी बहुत छोटी सी उम्र से ही तैराकी और फुटबॉल में गहरी रुचि रखते थे। Akshat Jain सर ने नौवीं कक्षा में ही सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी थी। स्कूल की परीक्षा में उन्होंने चौरानवे फीसदी अंक हासिल किए। उसके बाद उन्होंने स्नातक ग्रेजुएशन के लिए आईआईटी गुवाहाटी में दाखिला लिया। अपने कॉलेज के तीसरे वर्ष में ही उन्होंने सिविल सेवा परीक्षा देने का फैसला किया। हालांकि यह उनके दूसरे प्रयास में था कि Akshat Jain ने अखिल भारतीय।